हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? होप कर आप सब अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे URG FLAG की, पुश फ्लैग की और अर्जेंट पॉइंटर की। देखिए पुश फ्लैग और URG FLAG काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि दोनों सिमिलर हैं, लेकिन थोड़ा सा इसमें डिफरेंस होता है और वो किस तरह से काम करते हैं वो देखेंगे। ठीक है, सबसे पहले थोड़ी थ्योरी देख लेंगे। और यहाँ पर देखिए पुश फ्लैग आपको यहाँ पर मिलेगा, ठीक है, और URG FLAG आपको यहाँ पर मिलेगा, ठीक है, और अर्जेंट पॉइंटर आपको यहाँ पर मिलेगा। ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रख लेंगे। ठीक है, हो गया। अब देखिए पर्पस क्या होता है पुश फ्लैग का। Push flag is used to ensure the data is transmitted immediately without a delay. बिना डिले के इमीडिएटली आपका ट्रांसफर हो जाए, ठीक है, ये काम करता है पुश फ्लैग। ठीक है, it promote sending TCP to push a data to the receiver as soon as possible. जैसे यहाँ पर से आपने पुश फ्लैग ऑन किया, वन किया, तो वैसे ही क्या होगा, रिसीवर जिस भी डाटा में पुश फ्लैग वन होगा उसको पुश कर देगा ऊपर। ठीक है, फिर फंक्शनैलिटी क्या है इसकी, इमीडिएट डिलीवर। ठीक है, आपको जल्दी से जल्दी अगर डाटा को डिलीवर करवाना है, ठीक है, या फिर किसी कमांड को डिलीवर करवाना है, तो वहां पर आप पुश फ्लैग का यूज कर सकते हैं। और not buffer transmission मतलब क्या हो गया कि ये क्या करेगा, आपकी इंटरेक्टिव जो एप्लीकेशंस होती हैं, चाहे वो आपका चैट हो गया, चाहे व्हाट्सएप आप चला रहे हैं, फेसबुक आप चला रहे हैं, मैसेंजर आप चला रहे हैं, जिसमें चैट हो रही है, ठीक है, या फिर कमेंट्स के रिप्लाई आ रहे हैं, तो वहाँ पर वहाँ पर क्या होता है, आपको तुरंत डाटा भेजना होता है, तो वहाँ पर आप पुश का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल मैं आपके लिए ले लेता हूँ। मेरे पास देखिए क्या होगा, यहाँ पर एप्लीकेशन लेयर है, ठीक है, एप्लीकेशन लेयर जो होती है वो डाटा ट्रांसफर करेगी किसको, ट्रांसपोर्ट लेयर को। ठीक है, ट्रांसपोर्ट लेयर के पास एक बफर होता है जिसका वो वेट करता है, जिसको हम M S M S S कहते हैं। ठीक है, एम एस एस मैंने आपको बताया मैक्सिमम सेगमेंट साइज होता है। ठीक है, फिर इसमें के बाद एक हेडर होगा इसके पास। अब देखिए, अब मान लीजिए एप्लीकेशन लेयर में क्या होता है, जिसकी एप्लीकेशन लेयर कोई डाटा को प्रोसेस कर रही है, ठीक है, वो डाटा भेज रही है, तो जब तक एम एस फुल नहीं हो जाता तब तक आपका डाटा ट्रांसफर नहीं होता। लेकिन अगर आप यही कॉन्सेप्ट लगा लें अगर इंटरेक्टिव एप्लीकेशंस में, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, आपने यहाँ से हाई लिखा, ठीक है, तो ये जाएगा नहीं, क्योंकि ठीक है हाई कितनी कितनी मेमोरी लेगा, थोड़ी सी मेमोरी लेगा, ठीक है, वन बाइट तक मेमोरी ले लेगा हाई, ठीक है, तो क्या उसमें पूरा बफर भर गया, एमएसएस पूरा भर गया, नहीं भरा। तो अगर ये वेट करने लग गया ट्रांसपोर्ट लेयर एमएसएस के भरने का, तो उस केस में क्या होगा, आपका डाटा जाएगा ही नहीं। ठीक है, वो पूरा मैसेज आप लिख देंगे hi hello how are you, reply क्यों नहीं कर रहे हो, ठीक है, तब यहाँ पर पूरा वही भरेगा और फिर ये सब जाएगा। फिर रिसीवर बोलेगा भाई ये सब कम भेज दिया, फिर यहाँ से वो रिप्लाई भेजेगा भाई मैंने तो मैसेज देखा ही नहीं, ठीक है, और तू ऐसे कैसे बात कर रहा है, ये है वो है। फिर जब वो आएगा मैसेज भी बोलेगा भाई एक साथ ऐसे मैसेज क्या भेज रहा है, ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट यहाँ पर नहीं लग सकता। तो उस केस में यहाँ पर क्या होता है, जैसे कि आपने एक भी मैसेज लिखा हाय हेलो जो कोई भी कुछ भी लिखा, तो उतने में जितना डाटा उसको मिलेगा उतने में ही वो उसको हेडर के साथ सेंड कर देगा ट्रांसपोर्ट लेयर। ठीक है, तो उस केस में उस केस में हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा पुश फ्लैग होता है इसको कर लेते हैं वन। पुश फ्लैग को क्या कर देंगे, वन कर देंगे। तो ये जहां पर आपका रिसीवर होगा वहां पर जैसे ही इसको मिलेगा कि इसका पुश फ्लैग क्या है, वन है, तो वो उसको इमीडिएटली एप्लीकेशन लेयर पे पुश कर देगा। उसी तरह से यहाँ पर भी होगा, जैसे इसको पता लगेगा कि यहाँ एप्लीकेशन इसमें जो पुश है वो वन है।
वन है पुश, ठीक है, और डाटा इसमें हाई आ रहा है इस तरीके से, तो ये इसको ट्रांसफर कर देगा, ठीक है। ये चीज़ समझ गए कि अगर जो सेंडर है, रिसीवर है, ठीक है, दोनों ही साइड में, ठीक है, एप्लीकेशन लेयर में अगर पुश वन आता है तो ट्रांसपोर्ट लेयर उसको तुरंत सेंड कर देगा, और रिसीवर में क्या होगा, ट्रांसपोर्ट लेयर के बाद वो जैसे ही देखेगा कि पुश यहाँ पर वन है, वो वैसे ही उसको एप्लीकेशन लेयर में भेज देगा, ठीक है। दोनों का काम ये होता है, ये चीज़ समझ गए, ठीक है, FUSH FLAG का काम समझ गए होंगे। अब यहाँ समझते हैं URGENT FLAG क्या होता है। URGENT FLAG indicate the segment containing urgent data should be processed immediately by receiving, uh, receiving TCP stack. अब यहाँ पर आप बोल रहे होंगे कि URGENT FLAG भी वही काम कर रहा है, ये भी आपका तुरंत डाटा को भेजने के लिए यूज़ हो रहा है, और यहाँ FUSH FLAG भी उसी के लिए हो रहा है। तो दो अलग-अलग काम कैसे हो सकते हैं, मतलब दो अलग-अलग फ्लैग की कैसे यूज़ हो सकते हैं एक ही काम को करने के लिए, ठीक है। फंक्शनैलिटी क्या है, इमीडिएट, इमीडिएट प्रोसेसिंग, ठीक है। अब यहाँ पर भी इमीडिएट प्रोसेसिंग है और यहाँ पर क्या इमीडिएट डिलीवरी है, ठीक है। दोनों में इमीडिएट इमीडिएट आ रहा है, दोनों में क्या होता है कि हम लोग जैसे ही URGENT FLAG में हमें मिलता है वैसे हम रिसीवर क्या करता है, प्रायोरिटाइज करता है उस प्रोसेस को, ठीक है, अर्जेंट डाटा को। इसमें भी यही सेम चीज़ हो रही है, लेकिन इसमें थोड़ा सा माइन्यूट सा डिफरेंस है, वो एग्जांपल से मैं आपको अभी समझाता हूँ, ठीक है। फिर क्या होता है, data marketing. The urgent data is marked with the segment and the position of the end of the data. ये आपका क्या होता है, जब URGENT पॉइंटर यूज करते हैं तो उसमें ये पता चल जाता है कि कहाँ तक आपका इंपॉर्टेंट डाटा है या अर्जेंट डाटा है, ठीक है। अब इसको एग्जांपल समझते हैं, काफ़ी अच्छे एग्जांपल से मैं आपको समझाऊंगा इसको। देखिए ये आपका सेंडर है, ये आपका रिसीवर है, ठीक है। आपने यहाँ से यहाँ कुछ कमांड भेजी, ठीक है, कमांड भेजी, कुछ डाटा आपने भेजा, इस तरीके से डाटा के डाटा आया, ठीक है। अब यहाँ पर से आपने जो डाटा भेजा उससे, या फिर जो डाटा आपने भेजा वो गलत डाटा था, या फिर वो डाटा यहाँ नहीं भेजना था, या वो जो कमांड आपने भेजी वो सिस्टम को करप्ट कर देती या किसी भी तरह की प्रॉब्लम क्रिएट कर लेती। तो आपने सोचा कि ये सब डाटा तो चले गया, तो मैं क्या करूँगा, एक और डाटा भेजूंगा जिसमें आपका URGENT FLAG क्या होगा, वन होगा, URGENT FLAG जो होगा वो वन होगा। तो उस केस में क्या होगा, ये डाटा प्रोसेस होने से पहले आपका ये जो URGENT FLAG है वो प्रोसेस हो जाएगा। देखिए एप्लीकेशन लेयर, लेयर क्या करेगी, उसमें अर्जेंट जो फ्लैग होगा, URGENT FLAG होगा, उसको जैसे वो वन करेगा, URGENT FLAG को वन करेगा, ठीक है, और यहाँ ट्रांसपोर्ट लेयर पे भेजेगा, ट्रांसपोर्ट लेयर पे भेजा तो ट्रांसपोर्ट लेयर पे जैसे अर्जेंट लेयर फ्लैग वन मिलेगा उसको, तो वो क्या करेगा, इस डाटा को जल्दी से जल्दी आपका रिसीवर के साथ पाँच पहुंचाने की कोशिश करेगा। उसके लिए वो क्या करेगा, मान लीजिए ये हमारा सेंडर है, यहाँ से एक इंटरमीडिएट कनेक्शन है, यहाँ पर एक और राउटर है, ठीक है, यहाँ पर आपका रिसीवर है, ठीक है। तो यहाँ पर से आपने डाटा भेजा इस तरीके से, और यही वाला डाटा भेजा जिसमें URGENT FLAG वन था, ठीक है। उससे पहले भी आपके डाटा आ चुके हैं, यहाँ पर कुछ डाटा आ चुके हैं, दो डाटा यहाँ पर हैं, दो डाटा यहाँ पर भेज चुका है, और एक डाटा यहाँ पर आप पहुंच गया है, ठीक है। इस तरीके से हमने डाटा भेज दिए हैं, तो कुछ, कुछ पहले वाले राउटर में, कुछ दूसरे वाले राउटर में, एक, अ, रिसीवर एंड तक पहुँच चुका है। और रिसीवर एंड तक पहुँचने का मतलब ये नहीं है कि रिसीवर उसको रिसीव कर चुका है, देखिए रिसीवर के पास होगा बफर, ठीक है, वो बफर में डाटा को रखेगा पहले, ठीक है, ऐसा नहीं कि एक बिट आई तो एक बिट को उसने रिसीव करने लग, लग गया एप्लीकेशन को, ठीक है, ऐसे नहीं करेगा। और इसी तरह से होता है आपका सेंडर में भी, जब मैं आपको बात कर रहा था FLAG की, तो यहाँ पर वो क्या करता है, बफर के भरने का वेट करता है। उसी तरह से रिसीवर क्या करेगा, बफर के भरने का वेट करेगा, उसके बाद उनको प्रोसेस करेगा एक साथ, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर हुई, हमने यहाँ पर दो पैकेट इधर भेज दिए, दो पैकेट हमारे राउटर वन के पास हैं अभी, वो भी आगे फॉरवर्ड नहीं कर रहा क्योंकि वो भी थोड़ा प्रोसेसिंग टाइम लेगा, उसी तरह राउटर टू भी लेगा। तो जैसे यहाँ पर इसको एप्लीकेशन लेयर से एक डाटा मिला और जिसका अर्जेंट फ्लैग था वन, URG था वन, ठीक है, वन था इसका। तो इस केस में क्या होगा, ये इसको सबसे पहले क्या करेगा, पास कर देगा यहाँ पर इस ट्रांसपोर्ट आपके राउटर में, ठीक है, राउटर में पास कर देगा। राउटर इसको जैसे ही देखेगा, ठीक है, कि यहाँ पर एक और हमारे पास आया है एक ऐसा डाटा जिसके पास अर्जेंट फ्लैग वन है, वो इन दो डाटा से पहले इस डाटा को ट्रांसफर करेगा, ठीक है। फिर ये डाटा यहाँ पहुंचेगा, फिर इन दो डाटा से भी पहले इसको यहाँ भेज देगा, और जैसे ही यहाँ से यहाँ रिसीवर का पास पहुंचेगा तो रिसीवर के पास पता चलेगा कि हाँ कि उसके पास अर्जेंट फ्लैग वन है, तो वो उसको आगे अपने एप्लीकेशन लेयर पे भेज देगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक बहुत ही प्यारा क्वेश्चन बनता है, ठीक है। क्वेश्चन क्या बनता है कि देखिए हमारे पास जो सेंडर है उसके पास तो एप्लीकेशन लेयर है, ट्रांसपोर्ट लेयर है, ठीक है, वो भेज रहा है डाटा एप्लीकेशन लेयर पे, और आपका अर्जेंट फ्लैग आया, ठीक है, इसको इसने वन किया तो हमारे पास ट्रांसपोर्ट लेयर को पता लग गया कि अर्जेंट फ्लैग वन है, ठीक है, फिर वो नेटवर्क लेयर को भेजेगा, ठीक है। अब नेटवर्क लेयर से डाटा लिंक लेयर, इस तरह से Physical Layer आएगी, ठीक है, इस तरीके से ये आ गया दूसरे राउटर पे। राउटर पे सिर्फ क्या होती है, तीन ही लेयर होती है, physical layer, data link layer, network layer, ठीक है। दूसरा राउटर है उसके बाद भी ये होगा physical layer, data link layer और आपका नेटवर्क लेयर, ठीक है। फिर आपका रिसीवर आ गया इस तरीके से, उसके बाद सारी लेयर होंगी, ठीक है, फिजिकल, डाटा, नेटवर्क और आपका ट्रांसपोर्ट लेयर और आपका एप्लीकेशन लेयर, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे ये बताइए, जब अर्जेंट फ्लैग वन है तो ट्रांसपोर्ट लेयर के पास है, वो तो ट्रांसपोर्ट लेयर ने उसको रीड किया, ठीक है, तो यहाँ पर तो कोई ट्रांसपोर्ट लेयर है नहीं राउटर वन पे, और राउटर टू पे भी ट्रांसपोर्ट लेयर नहीं है, तो इसको कैसे पता लगेगा कि अर्जेंट फ्लैग वन आया? तो उस केस में क्या होता है कि जैसे अर्जेंट फ्लैग वन आता है तो ट्रांसपोर्ट लेयर उसको पता चल जाएगा कि हाँ इसको भेजना है, तो वो भेजेगा उसको, ठीक है, नेटवर्क लेयर के पास। तो नेटवर्क लेयर को जैसे ही मिलेगा अर्जेंट फ्लैग वन, तो वो क्या करेगा, यहाँ पर उसके पास क्या होता है आईपी में प्रायोरिटी, तो वहाँ पर जीरो से लेकर सेवन तक की प्रायोरिटी होती है, तो इसको सबसे टॉप नॉच प्रायोरिटी मिलेगी, ठीक है, कि सेवन इसको प्रायोरिटी मिल जाएगी कि इसको सबसे ज़्यादा जल्दी ट्रांसफर करना है। अब नेटवर्क लेयर पे मिल गया तो यहाँ पर नेटवर्क लेयर तो है, जैसे इसको प्रायोरिटी वन मिलेगी वो उसको सबसे पहले भेजेगा पैकेट को सबसे आगे, ठीक है। उसी तरह से यहाँ भी होगा, यहाँ भी भेजेगा, फिर यहाँ नेटवर्क लेयर पे मिलेगा तो वो यहाँ पर ट्रांसपोर्ट लेयर पे भेजेगा और ट्रांसपोर्ट लेयर भेजेगा आपका एप्लीकेशन लेयर पे, ठीक है, इस तरह से वर्क करता है। अब आप पूछ रहे होंगे, सबसे बड़ा क्वेश्चन आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि अर्जेंट फ्लैग और FLAG में डिफरेंस क्या है, ठीक है। अब ये दोनों किस तरह से अलग हैं।
देखिए FUSH FLAG में क्या होता है, जैसे कि मैंने आपके पास ये सेंडर है, ठीक है, और ये आपका रिसीवर है, ठीक है, आपने यहाँ से डाटा भेजा, ठीक है, यहाँ से डाटा चलेगा, ये इसका बफर है, ठीक है, बफर है सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पर डाटा आया आपका वन, एक डाटा आया टू, एक डाटा आया थ्री, और एक डाटा आपने भेजा जिसमें FUSH FLAG है वन, इसमें FUSH FLAG क्या है, वन है, FUSH FLAG वन है। तो इस केस में क्या होगा, ये पूरे बफर को, पूरे बफर को क्या करेगा, एप्लीकेशन लेयर पर ट्रांसफर कर देगा, ठीक है। ये आपका बफर है जिसमें डाटा है वन टू थ्री और आपका फोर, ठीक है। तो यहाँ पर FUSH FLAG वन है तो क्या करेगा, पहले ये वन को पास कर देगा एप्लीकेशन लेयर पे, फिर टू को, फिर थ्री को, फिर पुश फोर को पुश करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो जिस बफर में एलोकेट होगा उसमें जितना भी डाटा पहले होगा उन सभी को पहले ही एप्लीकेशन लेयर पर पुश करेगा, और जिस ऑर्डर में होगा उसी ऑर्डर में पुश करेगा, ठीक है। ये होता है FUSH FLAG का काम, ठीक है। और लेकिन URGENT FLAG का काम क्या होता है, URGENT FLAG का काम क्या होता है, URGENT FLAG में क्या होगा, ये सेंडर है, ये रिसीवर है, ठीक है, यहाँ से डाटा गया है और यहाँ पर आपका मान लीजिए बफर है, पहला पैकेट का साइज वन, पहला पैकेट वन है, दूसरा दो, दो, दो तीन और चार, ठीक है, इसमें URGENT FLAG वन है। तो यहाँ पर, यहाँ पर पहले वन नहीं जाएगा, टू नहीं जाएगा, थ्री नहीं जाएगा, सबसे पहले फोर को जैसे यहाँ URGENT FLAG वन मिलेगा, ये क्या करेगा, एप्लीकेशन लेयर पे इसको पास ऑन कर देगा फोर को, सबसे पहले फोर जाएगा। पुश में क्या होगा, सबसे पहले वन टू थ्री फोर जाएगा, ठीक है, उसमें वो डायरेक्ट क्या करेगा, जैसे इसको फोर मिलेगा वो पुश कर देगा ऊपर, वो फ्लैग वो आपके बफर को भरने की मतलब बफर के भरने का वेट नहीं करेगा, जैसे इसको जितना मिला चार तक मिला, ठीक है, एक दो तीन चार, चार में चार में हमारा FUSH FLAG आया तो उसमें पुश कर दिया वन को, टू को, थ्री को ऊपर, और फिर चौथे को भी ऊपर पुश कर दिया। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, बफर भरे ना भरे, जैसे ही उसको फोर मिलेगा कि URGENT FLAG है, वो सबसे पहले इसी को पुश कर देगा फोर को, ठीक है। तो यहाँ पर एप्लीकेशन लेयर पे बस क्या होगा, वन टू वन भी आएगा, टू भी आएगा, थ्री भी आएगा, फोर भी आएगा। अब इसका डिसएडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज ये है कि इस केस में आप फोर्स कर रहे हैं सीपीयू को कि वो इसको प्रोसेस करे, ठीक है, और बहुत सारा डाटा हो भी सकता है, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पर इसका बफर साइज बड़ा है, काफ़ी बड़ा है, और यहाँ पर डाटा बहुत ज़्यादा आ चुका है, और आखिरी ये क्या है, आखिरी डाटा है, आखिरी डाटा है, ठीक है, यहाँ आखिरी पैकेट है, ठीक है, जो भी बफर में आ सकता है, ठीक है। तो उस केस में क्या होगा, सारा का सारी बफर को इसको प्रोसेस करना पड़ेगा, ठीक है, तो उसमें बहुत ज़्यादा लोड पड़ जाता है। लेकिन इस केस में ऐसा नहीं होगा, ठीक है, अगर वो आखिरी में भी आया है, ठीक है, बफर में, तो उसको सबसे पहले पुश कर देंगे यहाँ पर, ये चीज़ होती है, दोनों में ये फर्क होता है। अब आया क्वेश्चन की पॉइंट, URGENT POINTER जो होता है हमारा, वो किस काम आता है। URGENT POINTER का काम क्या है, देखिए ये यहाँ पर लिखा हुआ है, ये आप पढ़ लेंगे खुद से, ठीक है। मैं इसको सिंपल एग्जाम्पल से समझा देता हूँ, हाँ यहीं पर ऐड कर देता हूँ। चलिए, हमारा सेंडर था, ठीक है, सेंडर की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए सेंडर ने डाटा भेजा इस तरीके से, कोई डाटा भेजा, तो यहाँ पर डाटा भेजा, उसके साथ कुछ आपका कोड भी था, ठीक है, कमांड थी मान लीजिए, ठीक है, तो ये कमांड अर्जेंट थी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, हमें पता है कि सबसे पहले आएगा हेडर, ठीक है, कभी मैं हेडर को इस साइड लिख रहा हूँ, कभी हेडर इस साइड लिख रहा हूँ, तो आप एडजस्ट कर लीजिएगा, समझ लीजिएगा कि हेडर लिखा हुआ है, ठीक है। फिर उसका सीक्वेंस नंबर आएगा, सीक्वेंस नंबर होता है, ठीक है, यहाँ पर हमारे से डाटा शुरू हो रहा है, जिसका पहली बाइट का सीक्वेंस होगा वो आएगा यहाँ पर, और फिर आपका।
आएगा क्या, urgent pointer. Urgent pointer, urgent pointer क्या करेगा, वो ये बताएगा कि कहाँ से कहाँ तक का डाटा अर्जेंट है, कहाँ से कहाँ तक का डाटा अर्जेंट है, ठीक है। तो URGENT Pointer किस तरह से काम करता है, URGENT Pointer, URGENT Pointer के बाद कोई डाटा का मान लीजिए हंड्रेड बाइट्स, ठीक है, हंड्रेड बाइट्स वो इस तरीके से रखेगा अपने पास। इसका मतलब क्या हुआ कि जो आपका सीक्वेंस नंबर है, सीक्वेंस नंबर है मान लीजिए वो थाउजेंड है, थाउजेंड है, तो sequence number plus hundred is equal to eleven hundred, मतलब अलेवन हंड्रेड तक जो भी डाटा होगा, सीक्वेंस नंबर स्टार्टिंग के सीक्वेंस नंबर से अलेवन हंड्रेड तक जो भी डाटा होगा वो क्या है, सबका सब अर्जेंट है, वो सबका सब क्या है, अर्जेंट है, ठीक है। क्योंकि हो सकता है कि सारा डाटा आपका अर्जेंट ना हो, कुछ पार्ट ही अर्जेंट हो, तो उस केस में क्या होता है, हम लोग ये बताते हैं कि सीक्वेंस नंबर प्लस जो आपका URGENT Pointer है, ठीक है, उसको हम प्लस कर देते हैं, तो जो भी हमें डाटा मिलता है वहाँ पर हम ये देख लेते हैं कि वहाँ तक क्या होता है, पूरा का पूरा डाटा क्या है आपका अर्जेंट है, ठीक है। ये चीज़ समझ गए। तो इस काम आता है URGENT Pointer. अब जो थ्योरी लिखी है उसको भी पढ़ लेते हैं। Urgent pointer field specify the position of the end of the urgent byte, end of the urgent byte की पोजीशन बताता है, ठीक है। ये चीज़ समझ गए, समझ गए कैसे बता देगा URGENT Pointer की डेफिनेशन। URGENT Pointer मतलब अर्जेंट डाटा कहाँ तक है, उसका लास्ट बाइट कैसे बता देगा, अभी बताया मैंने आपको। जैसे हंड्रेड बाइट उसके पास है, URGENT Pointer के पास हंड्रेड बाइट लिखा हुआ है, ठीक है, तो वो क्या करेगा, सीक्वेंस में उसको ऐड कर देगा, तो जो भी डाटा मिलेगा वो क्या होगा, उसका एंडिंग अर्जेंट डाटा होगा, ठीक है। तो इसलिए लिखा है position of the end of the urgent data with the segment. This pointer used when urgent flag is set, urgent flag set होता है तब यूज किया जाता है। ऑफसेट वैल्यू क्या लगाता है, urgent pointer is an offset value that indicate the number of bytes from a current sequence of number where urgent data ends, ठीक है। तो ये क्या है, ऑफसेट है। ऑफसेट मतलब कि जैसे अगर सीक्वेंस नंबर थाउजेंड से है तो ऑफसेट कितना है, सौ का है, मतलब ग्यारह सौ तक हमारे पास क्या है, अर्जेंट डाटा है, ठीक है। ये बता रहा है। Segment process, it allow a receiver to identify the urgent data with the segment and process it accordingly, ठीक है। तो वो क्या करेगा, इससे फायदा क्या होता है कि हमारा जो रिसीवर वो समझ जाएगा इतना पार्ट को प्रोसेस सबसे पहले करना है, बाकी को बाद में भी कर सकते हैं या फिर इसको थोड़ी देर बाद कर सकते हैं, ठीक है। While still handling other non urgent data normally, ठीक है, इस तरीके से काम करता है। तो ये आपको समझ में आ गया कि अर्जेंट फ्लैग किस तरह से काम करता है, URGENT Pointer क्या होता है और आपका पुश फ्लैग किस तरीके से काम करता है और पुश फ्लैग और अर्जेंट फ्लैग में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। तो अगर आपका क्वेश्चन में आता है तो आप लिख लेंगे और उसमें से क्वेश्चन कर लेंगे, काफ़ी ईजी है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्या सीखेंगे, एक्नॉलेजमेंट तो हमने सीख लिया है, सिंक्रोनाइजेशन फिर हमने सीख लिया, हम लोग सीखेंगे अब चेकसम, ठीक है, चेकसम, और हम लोग बात करेंगे विंडो साइज की, ठीक है, एडवर्टाइजिंग विंडो ये किस तरह से बिहेव करती है, किस तरह से काम करती है, और चेकसम की हम लोग बात करेंगे, ठीक है। और रीसेट, रीसेट भी हमने नहीं सीखा तो रीसेट की हम लोग बात करेंगे, ठीक है। जाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट मैं आपसे करना चाहूँगा। यहाँ पर हमारा एक और चैनल है CS Geeks के नेम से, यहाँ पर मैं डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज और फ्रेमवर्क पे वीडियो बनाते रहता हूँ। अगर आप हमारी playlist में चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज और फ्रेमवर्क्स पे वीडियो मिल जाएंगे। अगर आपको कोडिंग में इंटरेस्ट है तो हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you watching, good bye, take care.